Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आज मैं लाई हूँ beetroot shrikhand की रेसिपी, वो भी बिल्कुल अनिकीज अंदाज में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक किलो दही ले लेंगे। मैंने पैकेट वाले दूध का दही जमाया है, आप चाहें तो कोई भी दूध का दही जमा सकते हैं और चाहें तो बाहर का दही भी यूज़ कर सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रहे कि दही खट्टा ना हो, नहीं तो shrikhand अच्छा नहीं बनेगा। अब एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे, उसके ऊपर एक छन्नी लगा लेंगे। उसके ऊपर अब एक या तो कोई भी सूती कपड़ा या फिर कोई भी मलमल का कपड़ा लगा लेंगे ताकि वो अच्छे से दही का पानी सोख ले। और जो दही जमा के रखा है अब उसे चम्मच से धीरे से ऐड करते हुए जाएंगे ताकि वो पूरा पानी सोख ले और एक दही को अच्छा सा टेक्सचर मिल जाए। तो फ्रेंड्स बस इसको ऐसे ही ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से बांध लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसे बहुत अच्छे से बांध दिया है। इसे ऐसे ही देर से दो घंटे के लिए छोड़ देंगे या फिर इसे कहीं लटका देंगे। जब तक दही रेडी होता है beetroot mix रेडी कर लेते हैं। एक पैन या कढ़ाई में आधा कटोरी दूध ऐड कर लेंगे और इसे एक मिनट के लिए ऐसे ही पका लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी ग्रेटेड beetroot और अब इन दोनों को अच्छे से हिलाते हुए मिक्स कर लेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे ताकि जो beetroot का कच्चापन होता है वो यहाँ पे बहुत अच्छे से निकल जाए और दूध के साथ में ही अच्छे से मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स अब यहाँ पे पाँच मिनट हो गए हैं और ये पक गया है। इसमें ऐड कर लेते हैं पौन कटोरी पीसी हुई चीनी ऐड कर लेंगे और इसे फिर से पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से हिलाते हुए पकाएंगे। इसे हिलाते हुए पकाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस पे हमने चीनी ऐड की है, चीनी नहीं तो नीचे लग जाएगी। ऐसे ही हिलाते हुए पकाएंगे और इसका जो भी इसमें दूध बचा हुआ है उसे अच्छे से सुखा लेंगे। फ्रेंड्स इसका कलर भी चेंज होना शुरू हो गया है। इसका कलर इसलिए चेंज हो रहा है क्योंकि हमने इसमें चीनी ऐड की है। अब इसमें ग्लेज बहुत अच्छा आ चुका है और ये बहुत अच्छे से पक भी चुका है क्योंकि पाँच मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो चलिए अब गैस बंद करते हैं और इसे नीचे उतार के ठंडा कर लेते हैं। फ्रेंड्स डेढ़ से दो घंटे हो गए हैं। चलिए देख लेते हैं दही का क्या हाल है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका पानी ऑलमोस्ट निकल चुका है। मैं आपको इसकी छन्नी हटा के भी एक बार दिखा देती हूँ। ये देखिए पानी बहुत अच्छी तरह से निकल गया है और अब ये बिल्कुल रेडी है shrikhand बनाने के लिए। तो चलिए इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं दही को एक बर्तन में निकाल दिया है और ये बहुत ही बढ़िया थिक भी हो गया है। तो अब एक बीटर ले लेंगे और बीटर की मदद से अच्छे से इसे बीट कर लेंगे और इसे जब तक बीट करेंगे जब तक इसके पूरे लम्स अच्छे से नहीं निकल जाते। बस ऐसे ही राउंड राउंड में इसे बीट करेंगे ताकि सारे लम्स अच्छे से और पूरी तरह निकल जाएं।
फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं दही बहुत अच्छे से बीट हो चुका है। इसके सारे लम्स भी बहुत अच्छे से निकल चुके हैं, एक भी लम दिखाई नहीं दे रहा है और यह बिल्कुल रेडी है। तो चलिए जो हमने अब beetroot mix ऑलरेडी रेडी करके रखा हुआ है इसमें ऐड कर लेते हैं। थ्री टू फोर टीस्पून ही ऐड करेंगे और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके एक अच्छा सा मिक्सचर रेडी कर लेते हैं। इसका कलर अब चेंज होने लग गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं हल्का पिंक सा कलर इसका आने लग गया है। इसमें अब फिर से ऐड करेंगे वन टीस्पून beetroot का मिक्सचर और अब फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक अच्छा सा टेक्सचर रेडी कर लेंगे। ये अब बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसमें ऐड कर लेते हैं हाफ टी स्पून इलायची पाउडर या कूटा हुआ इलायची। इसके बाद ऐड करेंगे वन फोर्थ टी स्पून जायफल का पाउडर, जिसे हम नटमेग पाउडर भी बोलते हैं। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे Pista, जो मैंने छोटे छोटे उसमें काट के रखे हुए हैं। इसके बाद ऐड करेंगे बादाम, जिसे मैंने फिर से छोटे छोटे उसमें काट के रखा हुआ है। अब लास्ट में ऐड करेंगे आधा कटोरी पीसी हुई चीनी और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, shrikhand बिल्कुल रेडी हो गया है और चीनी भी बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। चलिए इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और उसे अच्छे से गार्निश कर लेते हैं। इसे मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। इसमें अब ऊपर ऐड करेंगे बादाम, जो मैंने काट के रखे हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके ऊपर ऐड करेंगे Pista, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में काट के रखा हुआ है। ड्राई फ्रूट ऐड करने से shrikhand के फ्लेवर एनहांस हो जाता है और बहुत ही रिच फ्लेवर भी आता है। इसके बाद आखिरी में मैंने beetroot का मिक्सचर थोड़ा सा बचा के रखा है, तो अब उसे एक चम्मच बीच में ऐड कर देंगे गार्निशिंग के लिए, जैसे कि मैं कर रही हूँ। फ्रेंड्स, shrikhand बिल्कुल रेडी है। इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दें, उसके बाद सर्व करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो ज़रूर ट्राई करिएगा घर पे और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। Thank you.